देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे और कहीं ना कहीं एक ये तानाशाही, अहंकार भरी, सांप्रदायिक और धार्मिक उन्माद से प्रेरित राजनीति मोदी जी के 10 साल के अन्यायकाल में चल रही थी, उसके खिलाफ मैंडेट है, ये तो पूरी तरह से साबित हो गया। आप देखिए कि कैसे पूरे इलेक्शन का नैरेटिव मंदिर, मस्जिद, मुल्ला, माफिया, मंगलसूत्र, मुजरा जैसे चीज़ों पर केंद्रित करने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया और उसके ठीक विपरीत चुनाव तक राहुल गांधी जी ने 4000 किलोमीटर पैदल यात्रा की, सामाजिक न्याय को मुद्दा बनाया, लोगों की नब्ज टटोली और कहीं ना कहीं ज़मीन से जुड़े मुद्दे, चाहे वो महंगाई हो, बेरोजगारी हो, किसानों का न्याय हो, महिला सुरक्षा हो, सीमा की सुरक्षा हो, ये ये रोटी, कपड़ा, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार के जो मुद्दे हैं वो जनता ने उनको स्वीकारा और इसीलिए इतना बड़ा उलटफेर आपको देखने को मिल रहा है।
राजस्थान और यूपी को लेकर।
देखिए, यूपी में तो खासतौर से मैं कहना चाहूँगी कि अगर स्मृति ईरानी हार रही हैं, लल्लू सिंह जो अयोध्या से लड़ रहे हैं पीछे चल रहे हैं, अरुण गोविल जो श्री राम प्रभु राम की भूमिका निभाते थे धारावाहिक में वो पीछे चल रहे हैं, और तो और छोड़िए नरेंद्र मोदी जी, भारत के ओजस्वी प्रखर तथाकथित प्रधानमंत्री को लाखों वोट से आगे होना चाहिए था, कुछ हजार वोटों से आगे हैं, सुबह तो पिछड़ ही रहे थे। तो एक बड़ा संदेश उत्तर प्रदेश से आया है और वो संदेश ये है कि धर्म को, सनातन को, प्रभु श्री राम को बार बार राजनीति की दलदल में घसीट के लाने का काम नहीं होना चाहिए। और मन चंगा तो कठौती में गंदा गंगा। राजस्थान के लिए मैं ज़रूर कहूँगी बहुत बड़ा उलटफेर Congress के पक्ष में है। वैसे ही उत्तर प्रदेश में जैसे हमने बढ़त हासिल की, बंगाल की भी मैं तारीफ करना चाहूँगी कि ममता जी ने अपना घर न सिर्फ बचाया बल्कि भाजपा को एक बड़ी अच्छी पटखनी दी।